Aloo dum मसाला कम भौजी नाचे छमा-छम। आप देख सकते हैं बहुत ही लाजवाब और डिलीशियस Dry aloo dum ki recipe आज हम इस वीडियो में लेकर आए हैं। तो वीडियो कंप्लीट ज़रूर देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो aloo dum बनाने के लिए हमने कुछ आलू ली हैं और इन सब आलू को एक कुकर में डालकर अच्छे से कुकर में थोड़ा पानी डाल लेंगे और पानी के साथ एक चम्मच नमक, उसके बाद अच्छे से थोड़ा सेक करके मिलाकर कुकर को बंद कर देंगे और गैस के फ्लेम को ऑन करके कुकर को गैस पे चढ़ाकर एक सीटी लगवा लेंगे। और बस जैसे ही एक सीटी लग जाए गैस के फ्लेम को हम कर देंगे ऑफ और कुकर से सारा प्रेशर रिलीज़ कर लेंगे हम किसी चम्मच और किसी चीज़ की मदद से। और प्रेशर रिलीज़ करके कुकर को अच्छे से ओपन कर लेंगे और अपने आलू को छन्नी के मदद से या किसी भी चीज़ की मदद से सारे आलू को पानी से बाहर निकाल लेंगे, अलग कर लेंगे पानी से। और बस इसे कुछ देर ठंडा होने देंगे। और अगर आपको मेरी तरह जल्दी है तो ठंडा पानी इसमें डालकर हम इसे एक दो मिनट ठंडे पानी में रहने देंगे ताकि ये थोड़ा नॉर्मल टेम्परेचर में आ जाए, जिससे छीलने में आसानी होगी। और सारे आलू को अच्छे से छील लेना है, नंगा पुंगा कर लेना है एकदम, उसका जो छिलका होता है उसे हटा लेना है उंगलियों की मदद से और बिल्कुल एकदम आलू को क्लीन कर लेना है। आप देख सकते हैं हमारा आलू छिल चुका है। तो बस इसी तरीके से सारे आलू को छील कर उसके बाद आलू में एकदम अंदर तक हमें छेद कर लेने हैं। या तो आप टूथपिक का मदद लें या आप मेरी तरह फॉक का यूज़ करें, जैसे भी करें बस अंदर तक एकदम छेदा कर लें ताकि मसाले अंदर तक जाएं। और सारे हमने फॉक से कर लिए हैं। तो अब गैस के फ्लेम को ऑन करते हैं और फिर से एक कढ़ाई को चढ़ा लेते हैं और कढ़ाई को अच्छे से गर्म करके उसमें मस्टर्ड ऑयल लेंगे और मस्टर्ड ऑयल को बिल्कुल एकदम अच्छे से धुआं उठने तक एकदम गर्म करना है ताकि मस्टर्ड ऑयल का जो कच्चापन है वो अच्छे से निकल जाए, अच्छे से रेडी हो जाए हमारा मस्टर्ड ऑयल। और उसमें सारे आलू को अपने डाल कर एकदम अच्छे से आलू को चला चला कर अच्छे से फ्राई करना है ताकि एक क्रंची टाइप का हमारा आलू रेडी हो। और आलू का कलर आप देख सकते हैं, हमारे आलू का कलर अब चेंज हो रहा है। हमारे आलू के ऊपर बिल्कुल अच्छे से ब्राउन टाइप का एक परत रेडी हो चुका है। तो बस अपने आलू को तेल से छान लेना है, एकदम बाहर निकाल लेना है। और इसमें एक्स्ट्रा ऑयल है, इसके लिए हमने एक पेपर का यूज़ किया है, वाइट पेपर, जिसके ऊपर हम अपने आलू को अच्छे से रख लेंगे और उस वाइट पेपर से अपने आलू को पूरा अच्छे से ढक लेंगे और दो से तीन मिनट अच्छे से इसे प्रेस करके छोड़ देंगे इसी में, ताकि एक्स्ट्रा ऑयल को ये सोख ले। और बस हमारा एक्स्ट्रा ऑयल निकल चुका है आलू से। तो फिर फॉक की मदद से हम इसमें छेद कर लेंगे ताकि फ्राई करते टाइम जो छेद हमारे बंद हुए हों फिर से छेद ओपन हो जाए, जिससे मसाले अंदर तक एकदम आलू में हमारे जाएं। और बस हमारा आलू सारा रेडी हो चुका है। इसी के साथ हमने दो से अढ़ाई इंच का एक अदरक कद्दूकस कर लिया है। इसके साथ में चार छोटी इलायची, दो बड़ी इलायची और डेढ़ इंच दालचीनी को हमने टुकड़ों में कर लिया है। और इसी के साथ एक स्टार, बहुत ही छोटा सा जावित्री और पाँच से छः लौंग और इन सब के साथ दो तेज़पत्ता जो कि हम यूज़ करने वाले हैं आगे। तो बस इलायची जो है छोटी बड़ी और दालचीनी, इसे अच्छे से थोड़ा तोड़ लेना है। किसी चीज़ की मदद से आप इसे तोड़ लें या हवाम दस्ते में आप डालकर तोड़ लें। बस दालचीनी को और टुकड़ों में कर लेना है और इलायची के सारे मुंह ओपन हो जाए इतना ही इसे कूट लें थोड़ा। और बस इन सबको रेडी कर लें। और देखिए आप, हमने रेडी किया है, इलायची का मुंह हमारा ओपन हो चुका है। तो बस सारा कुछ रेडी है। तो गैस के फ्लेम को फिर से हम ऑन कर लेते हैं और इस पर फिर से एक कढ़ाई को हम चढ़ा लेंगे और कढ़ाई को बिल्कुल अच्छे से हीट होने देंगे। और कढ़ाई जैसे ही हमारा गर्म हो जाए, इसमें हम उसी मस्टर्ड ऑयल में से मस्टर्ड ऑयल ले लेंगे जिसमें हमने अपने आलू को फ्राई किया है। और अच्छे से दो से तीन चम्मच मस्टर्ड ऑयल लेकर एकदम धुआं उठने तक गर्म कर लेना है फिर से। और इसमें अपने खड़े मसाले हम डाल लेंगे, दो तेज़पत्ता, स्टार, जावित्री, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, दालचीनी सब डालकर लौंग वोंग डाल के थोड़ा इसे स्टर कर लेंगे। और इन सबको थोड़ा चटकाने के बाद एक चम्मच जीरा का उपयोग हम करेंगे और जीरा को भी थोड़ा अच्छे से चटका लेंगे। और इसमें हम ये एक चम्मच तीखा वाला Red Chilli Powder और इसके साथ में दो चम्मच कश्मीरी Red Chilli Powder. तो कश्मीरी Red Chilli Powder हमारे पास ख़त्म हो चुका था, तो हमने घर पे ही कश्मीरी मिर्च पड़ी थी, उसे थोड़ा तवे पे फ्राई करके और मिक्सी में पीस लिया है और Kashmiri red chilli powder ready किया है। तो आप देख सकते हैं इन सबको अच्छे से थोड़ा स्टर कर लिया है हमने, अच्छे से एकदम पका लिया है। उसके बाद इसमें अदरक का यूज़ हमने किया है। अगर आपके पास सोंठ है, सूखी अदरक है, तो आप उसका यूज़ करें। हमारे पास नहीं था तो हमने नॉर्मल अदरक का यूज़ किया है। और सबको अच्छे से फ्राई करके इसमें हम हींग का यूज़ करेंगे। एक चम्मच आप हींग ले लें और उसके बाद थोड़ी देर स्टर करके हींग के साथ अपने सारे आलू को हम डाल लेंगे और आलू को अच्छे से मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे। मसाले हमारे बिल्कुल एकदम डार्क हो चुके हैं, आप देख सकते हैं फ्राई कर करके। और बस सारे मसालों को आलू के साथ मिक्स करने के बाद इसमें हम गर्म पानी का यूज़ करेंगे। तो हमने गर्म पानी किया है और उस गर्म पानी को अच्छे से थोड़ा डाल लेंगे अपने मसालों के साथ, आलू के साथ, और अच्छे से मसालों को मिक्स कर लेंगे आलू के साथ। आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से पानी के साथ इसे मिक्स करके रेडी करना है। और धीरे-धीरे हमारा पानी सूख चुका है, आप देख सकते हैं। तो हमने ग्रेवी के लिए पानी नहीं बल्कि मसाले अच्छे से आलू के ऊपर कोटेड हो जाए, इस कारण से पानी का यूज़ किया था। अब फिर से हम हल्का सा पानी ले लेंगे और अच्छे से इसे चला लें, मिक्स कर लें और थोड़ा देर पानी के साथ पकने दें। और इसमें मेन पाउडर जाएगा जो सौंफ का पाउडर है, इससे फ्लेवर बहुत तगड़ा आता है। तो हम दो चम्मच सौंफ पाउडर का यूज़ कर रहे हैं और इसी के साथ हम इसमें स्वादानुसार नमक डाल लेंगे। आप अपने स्वादानुसार नमक का यूज़ करें। हमने अपने स्वादानुसार एक चम्मच नमक डाला है और इन सबको अच्छे से स्टर कर कर अच्छे से ढक कर पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। और पाँच मिनट बाद ढक्कन हटाकर इसे अच्छे से मिक्स करते हुए स्टर कर लें इसे और फिर से इसे ढक्कन से ढक दें और दो मिनट इसे मीडियम फ्लेम पर पकने दें। और दो मिनट बाद फिर से ढक्कन हटाकर इसे अच्छे से थोड़ा मिक्स कर लें, स्टर कर लें ताकि हमारे मसाले चिपके नहीं, जले नहीं। और बिल्कुल अच्छे से इसे ढक्कन हटाकर इसे थोड़े देर ऐसे ही चलाते रहें। उसके बाद एक अच्छा सा ढक्कन ले ले, कवर ले ले, जिससे पूरा कढ़ाई हमारा बिल्कुल अच्छे से पैक हो जाए और उसे कढ़ाई पर रख दे। और कढ़ाई को बिल्कुल अच्छे से पैक करने के बाद उसके ऊपर कुछ बेटेड चीज़ डाल देंगे और गैस के फ्लेम को बिल्कुल एकदम लो कर कर इसे 15 से 20 मिनट एकदम दम लगाना है हमें। और उसके बाद गैस के फ्लेम को ऑफ कर दे और इसे बिल्कुल एकदम ढका हुआ ही छोड़ दे। अभी इसे हिल डोल नहीं करना है। एटलीस्ट 10 मिनट, 10 मिनट बाद अपने ढक्कन को हटाना है हमें, ओपन करना है। और बिल्कुल आप देख सकते हैं हमारा एकदम मसाला वगैरह सब एकदम ड्राई हो चुका है, पानी पूरा सूख चुका है। हमारा dry aloo dum बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो अब इसे हम दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अगर आपको ग्रेवी चाहिए तो आप पानी एक्स्ट्रा डालें, पानी सूखने ना दें। हमने पानी पूरा सुखाया है और dry aloo dum रेडी किया है। आप देख सकते हैं एकदम मसालेदार ड्राई आलू। और इसमें हमने लहसुन प्याज का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया क्योंकि हम इसे व्रत स्पेशल aloo dum बनाए हैं। अगर आप इसमें व्रत में तेल भी नहीं खाते तो आप तेल के जगह मस्टर्ड ऑयल के जगह घी का यूज़ कर सकते हैं। बाकी अब हम इसे दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर ले रहे हैं, दूसरे प्लेट में ट्रांसफ़र कर ले रहे हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। यहाँ से चैनल सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ ज़रूर इस रेसिपी को शेयर करें, क्योंकि नवरात्रा आने वाला है और नवरात्रि में बहुत लोग फास्टिंग करते हैं और खाने के लिए सोचते हैं कि क्या बनाएं नहीं बनाएं, तो ये एक ऑप्शन हो सकता है। तो आप ज़रूर शेयर करें इस वीडियो को।